Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट ज्योग्राफी का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जो आपको कंटिन्यूअसली डिमांड आ रहा था। हमारे बहुत सारे वीडियोस पे कमेंट मैंने देखा कि आप लोग नाइन्थ स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स, आप लोग डिमांड कर रहे थे ज्योग्राफी के लिए चैप्टर नंबर सेवन, जिसका नाम है international date line. तो फाइनली इस चैप्टर को लेके मैं आपके सामने आ गया हूं। जी हाँ दोस्तों, शायद आप लोग कमेंट करते हैं कि सर बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग चैप्टर है। यस, I agree कि ये चैप्टर काफी ज्यादा कंफ्यूजिंग है, लेकिन ये चैप्टर जब हम पढ़ा देंगे दोस्तों तो ये आपको सिंपल लगने लगेगा। ट्रस्ट मी, काफी कंफ्यूजिंग है, लेकिन अगर थोड़ा सा ध्यान लगा के देख लोगे, बेसिक बेसिक कंसेप्ट समझ लोगे तो आपको चैप्टर ईजी लगेगा। ठीक है, तो ये चैप्टर की शुरुआत करने जा रहे हैं, पहला लेक्चर पढ़ने जा रहे हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर से देख लेना दोस्तों। चलिए शुरुआत करते हैं, लेकिन अगेन हमेशा मैं बोलता हूं कि आपके जो बाकी के सब्जेक्ट्स हैं वो हमारे पहले कंप्लीट हो चुके हैं। आपके सेवन स्टैंडर्ड के, एट स्टैंडर्ड के, नाइन स्टैंडर्ड के, टेंथ स्टैंडर्ड के सब सिलेबस कंप्लीट हो गया है। सोशल स्टडीज के गिने चुने एक दो चैप्टर्स बचे हुए हैं, वो हम लोग करा रहे हैं, हो जाएगा पाँच दस दिनों के अंदर वो भी हो जाएगा। ठीक है, टेंथ वाले स्टूडेंट्स अगर कोई देख रहा है, आप लोग को पढ़ाई स्टार्ट कर देना है। और नाइन्थ वाले स्टूडेंट्स, आप लोग को जैसे आपका नाइन्थ खत्म हो जाएगा ना, आगे जाके टेंथ तुरंत स्टार्ट कर देना। उसके वीडियोस हमारे चैनल पे पहले से ही प्रेजेंट है, आप जानते होंगे, तो पहले से शुरुआत करना, क्योंकि दसवीं बेस होता है, तो पहले से शुरुआत कर देना। ठीक है, प्लेलिस्ट में जाके देख लो, सब वीडियोस वहां पे हर सब्जेक्ट के अकॉर्डिंगली लेक्चर बाय लेक्चर मिल जाएंगे। ठीक है, और आप मुझसे बातें करना चाहते हो तो जरूर से मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना। ठीक है, लिंक इंस्टाग्राम का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फटाफट से फॉलो कर लो और telegram Channel को ज्वाइन करके रख लो, क्योंकि वहां पे नोट्स आपको मिल जाएंगे। <clears throat> चलिए, तो सबसे पहले हम समझने की कोशिश करते हैं जो चैप्टर है international date line, ये कहना क्या चाहता है, चैप्टर हमें क्या सिखाना चाहता है। तो ये चैप्टर हमें क्या बताएगा कि सबसे पहले एक आपको कंसेप्ट बताता हूं कि आपने एक तो चीजें सुना होगा कि हम कभी-कभी मूवीज देखते हैं, हम कभी-कभी कोई रिलेटिव से बात करते हैं, तो कुछ ऐसे सीन्स हमने देखे हैं मूवीज में कि अगर मैंने कॉल किया, यहाँ पे समझ लो दिन का टाइम चल रहा है, ठीक है ना, समझ लो दिन का टाइम चल रहा है, और मैंने मेरे एक फ्रेंड को या फिर मेरे एक रिलेटिव जो रहते हैं यूएसए में, अमेरिका में रहते हैं, मैंने उनको कॉल किया है। ठीक है, और मैंने जैसे कॉल किया वो बोलेगा अरे यार इतने रात को क्यों कॉल किया, वो बोलेगा हमें अरे यार इतने रात को क्यों कॉल किया, और मैं उसको बोलूंगा अरे काहे का रात, यहाँ पे तो दिन है हो रहा है, आप कहाँ झूठ बोल रहे हो। तो वो बोलेगा नहीं भैया यहाँ पे तो भाई रात के एक बज रहे हैं, रात के दो बज रहे हैं। मैं बोलूंगा नहीं भाई यहाँ पे तो दोपहर का टाइम चल रहा है। तो ये जो फ्लक्चुएशन है कि यहाँ पे दिन है, किसी और कंट्री में रात है, ऐसा क्यों होता है? आप बोलोगे कि सर उधर पे सन डूब रहा है इसके लिए रात है, इसके लिए यहाँ पे सन उग रहा है इसके लिए दिन है। तो आप इसका मतलब क्या है, दो दो सन है क्या हमारे प्लेनेट पे? नहीं, हमारा अर्थ एक ही है, उसके जो चक्कर जो काटता है वो सन वो भी एक ही है, लेकिन फर्क सिर्फ इतना होता है कि हमारा जो पृथ्वी एक बहुत बड़ा प्लैनेट है, हमारा जो अर्थ है वो बहुत बड़ा प्लैनेट है, और उसमें जो कंट्रीज है वो एक ही जगह पे नहीं है, वो अलग अलग जगह पे है। ठीक है ना, जैसे आप इमेजिन करो थ्री डी बॉल, जैसे स्पीयर होता है ना बॉल, तो आप बॉल का इमेजिन करो, तो अगर आपके पास एक बॉल है तो कुछ कंट्रीज आगे की तरफ है, अगर यहाँ पे मेरे पास बॉल तो नहीं है अभी फिलहाल में, ठीक है, नहीं तो दिखाता मैं आपको, ढूंढ रहा था, ठीक है। तो समझ लो एक बॉल है, इमेजिन कर लो यार, अभी मेरे पास था लेकिन मेरे दिमाग से उतर गया, नहीं तो मैं लेके आता, ठीक है ना। चलो एक बॉल है समझ लो, आपने क्रिकेट तो खेलते होंगे ना डेली यार, तो एक बॉल है समझ लो, वो बॉल के आगे की तरफ एक कंट्री है इंडिया, ठीक है, और पीछे की तरफ एक कंट्री है। तो जैसा हमारे बचपन में सातवीं में हमने कंसेप्ट पढ़ा था कि अगर यहाँ पे सन का लाइट पड़ रहा है तो यहाँ पे दिन होगा, ठीक है, और ये उसके अपोजिट में जो साइड है, बॉल के आगे की तरफ सन पड़ रहा है, समझ लो आप लोग सन हो, आपका डायरेक्शन सन का डायरेक्शन है, तो यहाँ पे लाइट पड़ रहा है, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे मैं डायग्राम को ड्रॉ करके दिखाता हूँ, ये मेरा पृथ्वी है, यहाँ पे लाइट पड़ रहा है, तो ये आधा हिस्सा क्या हो जाएगा, डे हो जाएगा, और यहाँ पे आधा हिस्सा नाइट हो जाएगा। यानी कि इधर पे जो कंट्री रहेंगी उनको दिन लग रहा है, इधर पे जो कंट्री रहेंगे उनको रात लग रहा है, एक ही टाइम पे। लेकिन लेकिन बात ये हो रही है ना कि यहाँ पे दिन है, यहाँ पे रात है, बट टाइम भी अलग अलग है। समझ लो आपका ये कंट्री है, समझ लो यहाँ पे एक बज के दोपहर बज रहे हैं, यहाँ पे मतलब वन पी एम हो रहा है समझ लो, और यहाँ पे जो कंट्री है वहां पे समझ लो शाम का छह बज रहा है। तो आप बोलोगे कि सर ये अलग अलग कैसे हुआ, सन तो एक ही है। तो ये फर्क होता है दोस्तों हमारे मेरिडियंस के वजह से। What do you mean by meridian बताऊंगा, और इसी चीज को हम लोग बोलते हैं international date line. यानी कि कुछ कंट्रीज ऐसे, ऐसे होते हैं कि आप एक कंट्री से ट्रैवल करके दूसरे कंट्री में चले जाओ, कैसे जाओगे? With the help of aeroplane. तो आप जो टाइम पे निकले, आप वहां पे जो पहुंच रहे हो, वो जो टाइम पे पहुंच रहे हो ना, उस कंट्री का जो टाइम रहेगा ना वो फ्लक्चुएट करेगा। तो आप बोलोगे कि यार ऐसे कैसे हो गया। तो ये चैप्टर इसीलिए शायद लोगों को कंफ्यूजिंग लगता है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग को दो दो टाइम कंसीडर करके चलना है। एक तो उस देश का भी जो लोकल टाइम रहेगा उसको भी कंसीडर करके चलना है, और एक जो पूरे वर्ल्ड का एक घड़ी होता है, वर्ल्ड का टाइम, वो क्या होता है मैं बताऊंगा, ठीक है। ये तो बेसिक समझ में आ गया। देखो ये आज का जो लेक्चर है ना, आज का लेक्चर है ना, मैं बहुत बड़ा नहीं लूंगा, नहीं तो आप पहले दिन ही कंफ्यूज हो जाओगे, नहीं तो छोड़ के भाग जाओगे। सर बोलोगे कि सर ये चैप्टर वाकई में कंफ्यूजन है, ये चैप्टर को हम छोड़ देंगे। ऐसा मत करना बाबा, पहला लेक्चर है, ध्यान से समझ लो, कंसेप्ट बेसिक वाला बताऊंगा आज, फिर लेक्चर नंबर टू लेके आऊंगा, उसमें और डिटेल में जाएंगे, लेकिन आज आराम से पढ़ेंगे, कोई घाई नहीं हमें, ठीक है ना। बहुत चैप्टर हमारा ऑलरेडी कंप्लीट हो गया, कोई घाई नहीं है। तो सबसे पहले आपको बताऊंगा कि जो घड़ी होती है, जो क्लॉक सिस्टम होता है, वो अलग अलग कंट्रीज का अपना अपना होता है। सबसे पहले वर्ल्ड की लेवल की बात करूं, जो हमारी दुनिया है वर्ल्ड, तो जो हमारी वर्ल्ड है ना वो एक वर्ल्ड टाइम के हिसाब से चलती है, यानी कि पूरे दुनिया का एक टाइम होता है जिसको हम लोग बोलते हैं वर्ल्ड स्टैंडर्ड टाइम। क्या बोलते हैं? World standard time. अब ये जो वर्ल्ड स्टैंडर्ड टाइम है, ठीक है, इसको बोला जाता है शॉर्टकट तरीके से जीएमटी। ये जो पूरी दुनिया का एक ही टाइम होना चाहिए कि इंडिया में भी वो टाइम हो और यूएसए में भी वही टाइम हो, तो एक ही टाइम का जो सिस्टम है, जो क्लॉक सिस्टम है ना दोस्तों, वो होता है वर्ल्ड स्टैंडर्ड टाइम बोला जाता है, जिसको हम लोग शॉर्टकट से जीएमटी लिखते हैं। और जीएमटी का एक फुल फॉर्म होता है जिसको हम लोग बोलते हैं ग्रीन विच मीन टाइम। <clears throat> क्या बोलते हैं दोस्तों? ग्रीनविच मीन टाइम, ठीक है। ये समझ में आ गया। हर एक चीज का मतलब बताऊंगा, ध्यान से देखना। तो ये हो गया पहला चीज, यानी कि वर्ल्ड स्टैंडर्ड टाइम। वैसे हम दूसरी कंट्री के बारे में पढ़ेंगे, कौन? हमारी कंट्री ले लेते हैं चलो। तो हमारा जो इंडिया है उसको हम लोग बोलते हैं इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। क्या बोलते हैं दोस्तों? इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। <clears throat> क्या बोलते हैं? इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। और इसका शॉर्टकट तरीका होता है लिखने का, वो होता है आई एस टी। ये तो आपने देखा भी होगा। तो शायद आप में से बहुत सारे लोग एयरपोर्ट जरूर गए होंगे। कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके बताना किन लोगों ने एरोप्लेन में ट्रैवल किया है आज तक। अगर आपने एरोप्लेन में ट्रैवल किया होगा या फिर एयरपोर्ट के अंदर तक गए होंगे तो आपको एक चीज बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगी जो आज मैं बताने वाला हूँ। कि जैसे कि आपने देखा होगा कि एयरपोर्ट जो होते हैं ना, उनके जो बैनर्स होते हैं, बैनर्स नहीं बोलते हम लोग, क्या बोलते हैं, इंडिकेटर्स बोलते हैं। तो आपने देखा होगा कि टाइमिंग लिखे रहते हैं, जैसे कि सेवन बज के ए एम, लेकिन बाजू में लिखा रहता है आई एस टी, ठीक है ना। इधर पे बजा होता है ट्वेल्व बज के समथिंग पी एम, यहाँ पे लिखा रहता है जी एम टी। तो इस प्रकार से टाइमिंग लिखे रहते हैं, सिर्फ टाइम नहीं लिखा रहता है, वो आगे I S T G M T ऐसा अलग अलग टाइम जोन लिखा होता है, ठीक है। तो अगर आप ये चीज समझ पा रहे हो तो आपने समझ लो ट्रैवल किया, और इसका मतलब ये होता है कि ये जो टाइमिंग लिखा है वो उस कंट्री के हिसाब से लिखा है। समझ लो आप इंडिया के रहने वाले हो तो आप ये टाइम को फॉलो करोगे, यानी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम को फॉलो करोगे। और अगर आप कोई दूसरे देश के रहने वाले हो, जो ज्यादातर देश में जीएमटी फॉलो होता है, यूएसए हमें यूरोपियन कंट्रीज में, तो उसको हम लोग जीएमटी बोलेंगे। अब ये होता क्या है, जीएमटी है आईएसटी कैसे निकाला जाता है, तो देखो ध्यान से। सबसे पहली बात क्या है कि हमारा जो पूरा पृथ्वी है ना, गोल है, पूरा जो पृथ्वी है गोल है, लेकिन वो गोल जो है उसको मैं अगर स्प्रेड कर दूं, ये जो बॉल का जो टुकड़ा है उसको मैं खोल दूं तो कैसा दिखेगा? खोलने के बाद लगभग किस प्रकार का दिखेगा? हमारा जो पूरा वर्ल्ड है, पूरा दुनिया लगभग इस प्रकार का दिखेगा, ठीक है ना। अगर मैंने इसको समझ लो कि एक पेज होता है ना, एक पेज अगर वो फोल्ड है, ठीक है ना, पेज जो होगा मेरे पास, रुको मैं लाता हूँ पेज, एक सेकंड रुक जाओ, मैं पेज का एग्जाम्पल देके दिखाता हूँ, ठीक है। <clears throat> ओके चलो, एक पेज मुझे मिल गया। अब जैसे कि समझ लो मेरे पास ये एक पेज है, ये एक पेज है, अब ये इसको मैंने फोल्ड कर दिया तो समझ लो हमारी पृथ्वी ऐसी गोल है ना, देखो ये गोल है, ये आपको दिख रहा है गोल, ये गोल दिख रहा है ये, तो ये समझ लो पृथ्वी क्या है, गोल है। अब ये पृथ्वी जो गोल होता है, अगर मैं इसको खोल दूं, मतलब समझ लो खोल तो नहीं सकते, लेकिन समझ लो इमेजिनेशन में अगर मैं इसको खोल दूं तो खोलने के बाद ये पूरा कैसा दिखेगा, पूरा का पूरा ये ऐसा दिखेगा, फ्लैट हो जाएगा। तो वैसे ही मैंने क्या कर दिया, पूरे पृथ्वी को खोल दिया, ठीक है, समझ में आ गया। <clears throat> अब पृथ्वी को खोलने के बाद इसके कुछ मीन पॉइंट्स होंगे, मीन पॉइंट्स मतलब बेसिक पॉइंट्स। तो यहां पे समझ लो अर्थ का बीचों बीच से एक लाइन यहां से पास होगा, लॉन्गिट्यूड वाला, लॉन्जिट्यूड जिसको बोलते हैं, ठीक है। <clears throat> और एक चीज दोस्तों, मेरा थोड़ा आज आवाज जो है स्टार्टिंग से ही मैं बोल रहा था, कल से बोल रहा हूँ, थोड़ा बीच में तबीयत बहुत डाउन था तो आवाज मेरा थोड़ा सा फ्लक्चुएट होएगा, क्योंकि कभी बैठ जा रहा है अच्छे से, कभी अच्छा आवाज निकल रहा है, तो मेरी तबीयत खराब है इसके लिए, बाकी कोई टेंशन नहीं है, आपको अच्छे से समझा दूंगा, टेंशन मत लेना, ठीक है। बट इस चीज को मैं बीच बीच में <clears throat> ऐसा करूंगा तो प्लीज इग्नोर कर देना, ठीक है, माफ कर देना उसके लिए। चलो, तो यहाँ पे जैसे मैंने बोला कि ये वाला क्या है आपका एक, जिसको हम लोग मीन डायरेक्शन ले लेंगे। तो जैसे कि मैंने बोला कि जो बीच के बीच में से जो लाइन जा रहा है, जैसा खड़ा वाला जो लाइन होता है, वर्टिकल लाइंस होते हैं, उसको लॉन्जिट्यूड्स बोलते हैं। इस प्रकार के लाइन को हम लोग लैटिट्यूड्स बोलते हैं। ये आपने ज्योग्राफी में बहुत पहले सातवीं आठवीं में पढ़ के रखा होगा। अब यहाँ पे जो ये जो लाइन जा रही है ना, यहाँ पे जो जो लाइन जा रही है अर्थ के एकदम बीचों बीच से, अर्थ के एकदम बीचों बीच से जा रही है, इसको हम लोग बोलते हैं जीएमटी। नहीं रुको, जीएमटी डायरेक्टली नहीं बोलते हैं इसको, इसको हम लोग बोलते हैं प्राइम मेरिडियन, इसको हम लोग बोलते हैं प्राइम मेरिडियन। और ये जो प्राइम मेरिडियन होता है, इसी के हिसाब से हमारा जो जीएमटी है ना, ग्रीनविच मीन टाइम, जो यूरोपियन कंट्रीज के हिसाब से निकालते हैं, जो हम लोग आगे नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, ये इसके हिसाब से लिया जाता है, ठीक है। यानी कि जितने भी लाइक अमेरिकन कंट्रीज हो गए, इनका जो टाइम जोन चलता है वो प्राइम मेरिडियन के हिसाब से चलता है और उसको हम लोग जीएमटी बोलते हैं। दूसरा चीज आ जाएगा यहाँ पे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। तो इंडियन स्टैंडर्ड टाइम को थोड़ा सा समझने की कोशिश करो। देखो समझ लो कि आपका ये जो पूरा पृथ्वी है, ये मैंने पूरा खोल रखा है, तो इस साइड का जो इलाका है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ईस्ट बोलते हैं। इधर के इलाकों को हम लोग क्या बोलते हैं, वेस्ट बोलते हैं। आपको पता है ना ईस्ट एंड वेस्ट, ये तो आपको पता है। तो ये बीच में लाइन है, ये कितने पे होगा, ये बीच का लाइन कितने पे होगा, जीरो डिग्री पे होगा, समझ लो। बीच का लाइन कितने पे होगा, जीरो डिग्री पे होगा। यानी जीरो डिग्री के इधर जितना आगे बढ़ोगे उतना डिग्री आपका बढ़ता जाएगा, zero ten twenty thirty forty fifty sixty seventy eighty ninety ऐसा बढ़ते जाएगा ईस्ट की तरफ। ऐसे जीरो से लेके टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी आपका वेस्ट की तरफ बढ़ता जाएगा। तो अगर हम लोग नॉर्मली कंसीडर करें कि हमारे इंडिया में एक लॉन्जिट्यूड का एक रीजन है जो कि 82.5 डिग्री ईस्ट पे आता है, तो समझ लो हम जीरो से बढ़ रहे हैं आगे और समझ लो यहाँ पे हमारा कहीं कंट्री है, ठीक है, लेट सपोज यहाँ पे मैं कहीं ड्रॉ कर लेता हूँ, समझ लो हमारा इंडिया है। अब इंडिया में एक जगह एक एक लाइन पास हो रही है, वो लाइन होगी 82.5 डिग्री ईस्ट पे, लॉन्जिट्यूड पे 82.5 डिग्री ईस्ट पे एक लाइन पास हो रही है लॉन्जिट्यूड वाली, और वो कहां से पास होती है, हमारे एक स्टेट में एक जगह है और वो स्टेट है बिहार। बिहार में एक स्टेट है, ठीक है ना, बिहार नहीं यूपी है शायद, ठीक है ना, ठीक है। तो ये मैं वो, वो जो भी स्टेट में आता है मेरे हिसाब से शायद यूपी में ही आता है, ठीक है। लेकिन वो जो सिटी का नाम मैं बात कर रहा हूं वो है दोस्तों मिर्जापुर। मिर्जापुर आपने बहुत पहले ही नाम सुना होगा शायद, ये मिर्जापुर के ऊपर एक वेब सीरीज भी बनी है, काफी इंटरेस्टिंग है, शायद आप लोग देखते होंगे तो आपको पता होगा। तो मिर्जापुर करके शायद यूपी में ही है, मेरे हिसाब से यूपी में है कि बिहार में, मैं खुद कंफ्यूज हूं, लेकिन आप लोग मुझे कमेंट कर देना, मेरे को बता देना कि किसमें है, ठीक है। मिर्जापुर मेरे हिसाब से यूपी में ही है, ठीक है। तो मिर्जापुर एक जगह है जिसमें से 82.5 डिग्री ईस्ट का लाइन पास होता है हमारे अर्थ के पैरामीटर के हिसाब से। तो हमारे इंडिया में ना उस पॉइंट को कंसीडर किया जाता है as a local time, as a mean time, क्योंकि इमेजिनेशन करो अगर आप कि हमारा जो सन उगता होगा, हमारा जो सूरज उगता है, जो सन उगता है वो ईस्ट से सबसे पहले उगता होगा, जो सन उगता है वो ईस्ट से पहले उगता होगा, यानी कि ईस्ट में जितनी भी कंट्रीज होगी उनको सबसे पहले सन दिखाई देता होगा। और डूबता किधर है, वेस्ट में होता है, सन जो डूबेगा वो वेस्ट में डूबेगा, सीधी सी बात है ना, इतना तो आप जानते हो कि हमारा जो सन है उगता ईस्ट में है, वेस्ट में डूबता है। लेकिन एक चीज आपको पता है क्या कि हमारा सन जो है ना नहीं चलता है, सन ईस्ट से निकल के वेस्ट में नहीं जाता है, हमारा पृथ्वी गोल गोल घूमता है, इसीलिए हमको ऐसा लगता है कि सन हमारा ईस्ट से लेके वेस्ट तक जाता है। लेकिन वाकई में एग्जैक्टली क्या होता है ये आपने सातवीं में पढ़ा है, मैंने भी बहुत बार पढ़ाया हुआ है। ये ये कंफ्यूज नहीं है ना आपको, आप नौवीं के स्टूडेंट हो, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। हमारा जो सन है ना वो अपनी जगह पे रुका हुआ है, लेकिन हमारा जो पृथ्वी है वो वेस्ट से लेके ईस्ट घूमता है, उल्टा वेस्ट से लेके ईस्ट घूमता है। ये चीज माइंड में डाल दो, हमारा पृथ्वी कैसा घूमता है, वेस्ट से लेके ईस्ट घूमता है। इसीलिए हम जब अपनी जगह पे खड़े रहते हैं और हमारा पृथ्वी वेस्ट से लेके ईस्ट घूम रहा है, तो कोई भी चीज जब इधर खड़ा है, समझ लो ये सन यहाँ पे ही है और मैं ऐसा ऐसा घूम रहा हूं, तो मुझे तो ऐसा लगेगा ना कि ये चीज ऐसा जा रहा है। जैसे हम ट्रेन में, एक ट्रेन में बैठे रहते हैं, एक ट्रेन में बैठे हैं, दूसरा ट्रेन रुका हुआ है और हमारी ट्रेन आगे बढ़ रही है, तो हम बाजू वाली ट्रेन को देखते हैं तो ऐसा लगता है कि वो ट्रेन पीछे जा रही है, लेकिन वो ट्रेन कहीं नहीं जाती है, वो अपनी जगह पे ही होती है। सेम इसी प्रकार सन का भी ऐसा कंसेप्ट है। ये तो समझ में आ गया। तो यानी कि यहाँ पे जो भी कंट्रीज होगी, समझ लो यहाँ पे कोई कंट्री है, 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 तो सबसे पहले उसको सूरज कहाँ दिखाई देगा, ईस्ट वाले कंट्रीज को सबसे पहले दिखाई देगा, वेस्ट वाले कंट्रीज को बाद में दिखाई देगा। इसीलिए ईस्ट वाले जो कंट्रीज होते हैं उनका टाइम जोन जो होता है वो आगे होता है। <clears throat> ईस्ट वाले कंट्रीज वेस्ट वाली कंट्रीज से आगे चलते हैं, क्यों? क्योंकि वहां पे सन पहले उग रहा है तो टाइम भी पहले ही होगा, ठीक है। और माना यह जाता है दोस्तों कि हमारा जो आईएसटी जो है, यानी इंडियन स्टैंडर्ड टाइम जो है, ये जीएमटी से लगभग साढ़े पांच घंटे आगे चलता है, यानी कि हम इंडियंस वेस्टर्न कंट्रीज के जो टाइम जोन है उनसे आगे चलते हैं। कैसे, एक्सप्लेन करता हूं, ध्यान से देखो। ये चीज अगर आप आज के लेक्चर में सीख गए ना तो लेक्चर नंबर टू में आपको बहुत इजी लगेगा ये चैप्टर, ठीक है ना। समझ लो पहले क्या बोल रहा हूं। जैसे मैंने बोला कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम आगे चलता है, कितना घंटा आगे चलता है, साढ़े पांच घंटा। तो समझ लो कि अगर हमारे देश में, इमेजिनेशन में बता रहा हूं कि समझ लो कि हमारे देश में अगर बारह बज के कितना हो रहा है, ठीक है, हमारे देश में आ, समझ लो साढ़े पांच हो रहे, हमारे देश में साढ़े पांच बज रहे शाम के, ठीक है, आईएसटी लिख देता हूं यहां पे, हमारे देश में साढ़े पांच बज रहे शाम के, तो जीएमटी के हिसाब से, यानी जो यूएस जैसे कंट्रीज जो है उनमें कितना बज रहा है, उससे साढ़े पांच घंटा पहले, यानी कि उधर पे बारह ही बज रहे होंगे, उधर पे बारह ही बज रहे होंगे जीएमटी के हिसाब से। समझ में आया? तो इसीलिए अगर मैं अपने घर पे से साढ़े पांच बजे फोन कर रहा हूं शाम को मेरे दोस्त को जो कि रहता है यूएसए में, मैं उसको फोन करूंगा और भाई क्या हालचाल, खाना पीना हो गया, मैं उसको बोलूंगा, वो बोलेगा अरे यार अभी साढ़े पाँच बज गया, it is not a lunch time, it is a snacking time. वो क्या बोलेगा कि ये हमारा नाश्ता करने का टाइम है, खाना खाने का टाइम नहीं है, लंच करने का टाइम नहीं है। तो आप बोलेगा अरे यार बारह तो बज रहे, बारह बजे तो लोग खाना खाते हैं, बारह एक बजे लंच करते हैं। बोलेगा नहीं भाई हमारे इधर इतना टाइम नहीं हो रहा है, हमारे इधर क्या हो रहा है, बारह बज रहा है, ठीक है ना। उस प्रकार से मतलब चीजें डिफ्रेंशिएट करेंगे। इतना समझ में आ रहा है? मैंने थोड़ा उल्टा पुल्टा बोल दिया, लेकिन उतना तो समझ में आ गया कि मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, मेरा भावना आप तक पहुंच गई होगी, ठीक है, मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ वो तो आपको समझ में आ गया होगा। तो मैं वही चीज बात कर रहा हूँ दोस्तों, और इससे हम लोग ग्राफ में भी देख सकते हैं कि समझ लो हमारा इंडिया जो है वो ईस्ट में है ना, हमारा जो है वो इंडिया ईस्ट ईस्टर्न हेमिस्फीयर में आ जाता है। वैसे हेमिस्फीयर तो नॉर्दर्न और साउदर्न ही होता है, लेकिन ईस्ट की तरफ आता है हमारा इंडिया। वही समझ लो यहाँ पे अमेरिका है, वेस्ट में आता है ना अमेरिका, वेस्टर्न कंट्रीज है, तो वेस्ट में अमेरिका है, तो सबसे पहले सन किसको दिखाई दे रहा है, बाकी कंट्रीज को दिखाई दे रहा है, फिर हमारे इंडिया को भी दिखाई दे रहा है। यानी कि इंडिया में जब साढ़े पांच बज रहा है, यहां पे जब साढ़े पांच बज रहा है तो यानी कि कहीं ना कहीं यहाँ पे सन है, अभी साढ़े पांच बज रहे हैं, मतलब सन डूबने वाला है, लेकिन धीरे धीरे ही हमारा जो पृथ्वी है गोल गोल घूम रहा है, गोल गोल घूम रहा है, गोल गोल घूम रहा है, यानी कि अब यहाँ पे ये हमारे से लगभग कितना पीछे है, बारह ही बज रहे हैं। यहाँ पे साढ़े पांच बज चुका है ऑलरेडी, हमारे इंडिया में साढ़े पांच ऑलरेडी बज गया है, लेकिन अभी यूएसए में तो बारह ही बज रहा है, लेकिन सन धीरे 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 हमारा कहाँ आगे बढ़ रहा है, मतलब सन नहीं बढ़ रहा है, लेकिन हमारा पृथ्वी गोल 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 घूम रहा है, तो सन धीरे धीरे इसके पास भी आ रहा है, तो ये बारह बज के फिर एक बजेगा, फिर दो बजेगा, फिर तीन बजेगा, चार बजेगा, फिर जाके कहीं साढ़े पांच बजेगा। यानी कि साढ़े पांच घंटा जब पृथ्वी हमारी गोल गोल घूमेगी, वेस्ट से लेके ईस्ट तक घूमेगी, तब जाके यहाँ पे साढ़े पांच जो है वो बजेगा। इसीलिए कितना डिफरेंस हो गया, साढ़े पांच घंटे का डिफरेंस हो गया हमारे टाइम में और उनके टाइम में, ठीक है। <clears throat> समझ में आ रहा है दोस्तों, क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ रहा होगा। और इसी प्रकार हर कंट्रीज का एक अपना अपना टाइम जोन वो लोग बनाते हैं। जैसे हमारे इंडिया ने बना लिया कि मिर्जापुर में जो टाइम होगा, कितना डिग्री पे बताया मैंने, 82.5 डिग्री ईस्ट, ये याद रख लेना, 82.5 डिग्री ईस्ट पे जो लोकल टाइम होगा वो पूरे इंडिया पे अप्लाई होगा। क्योंकि देखो इंडिया का भी थोड़ा एक्सप्लेनेशन देता हूं अभी, इंडिया का भी एक थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देता हूं। इसको मैं मिटा दूं क्या दोस्तों, ये अभी काम का नहीं है हमारे, इसको मैं थोड़ा सा मिटा रहा हूँ, ठीक है ना, ज्यादा नहीं, और दो पांच मिनट वीडियो लूंगा फिर खत्म कर देंगे, टेंशन मत लो, ठीक है ना, छोटा ही वीडियो है, बस आपको मैं एक बेसिक नॉलेज देना था। बेसिक नॉलेज आपको अगर समझ में आ गया ना, कोई ताकत आपको ये चैप्टर को करने से रोक नहीं सकती। एक मैं कोशिश करता हूँ मैप बनाने की हमारे इंडिया की, ठीक है, मेरे को बहुत अच्छी तरीके से नहीं आता है दोस्तों, ऐसे कुछ मैप है हमारे इंडिया का, ठीक है, हमारे इंडिया का मैप देखो मैं कोशिश कर रहा हूँ बनाने का, ठीक है, हंसना मत कोई कमेंट सेक्शन में, ऐसे कुछ तो मैप है, ठीक है, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा बना लिया कोई बात नहीं यार, चलो इमेजिन कर लो, ठीक है, समझ लो ये मैप है। अब जैसे कि आप जानते हो कि यहाँ पे हम लोग रहते हैं मुंबई, मैं यहाँ पे रहता हूँ, मुंबई में रहता हूँ, मतलब महाराष्ट्र हमारा इधर ही है ना कहीं पे, यहाँ पे मुंबई है, यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर है टॉप पे, ठीक है, यहाँ पे समझ लो आपका ईस्ट है वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल पता है ना, बंगाल, कोलकाता, ठीक है। तो अब सन यहाँ पे है, समझ लो सन उग रहा है, तो सबसे पहले सन किसको दिखाई देगा, वेस्ट बंगाल वाले को दिखाई देगा। तो वेस्ट बंगाल बोलेगा कि यार हमारे इधर सुबह हो गया, क्या हो गया, मॉर्निंग हो गया। वेस्ट बंगाल बोलेगा मेरे इधर मॉर्निंग हो गया, लेकिन हम महाराष्ट्र वाले किधर है, एकदम वेस्ट में, कोने में ना, वेस्ट में, एकदम वेस्ट में, तो हम बोलेंगे भाई हमारे इधर तो रात ही चल रहा है अभी, होता है ना ऐसा।
आपने नोटिस किया होगा, बट डिफरेंस बताऊंगा। यहां पे समझ लो मॉर्निंग हो गया मतलब सन दिखाई दे दिया, तो सन दिखाई दे दिया मतलब सूरज उग गया, मतलब उजाला हो गया, उजाला हो गया मतलब मॉर्निंग हो गया हमारे लिए, ठीक है। और यहां पे उसी टाइम पे क्या होगा, अंधेरा होगा, क्योंकि यहां तक सन पहुंचा ही नहीं है, सन की लाइट्स यहां तक पहुंची नहीं है, तो यहां पे तो अंधेरा है, मतलब यहां पे तो रात ही चल रहा है, ठीक है। लेकिन हम जो है कंसीडर क्या करते हैं कि यहाँ पे जो उत्तर प्रदेश में जो मिर्जापुर करके जो लैटिट्यूड आता है 82, सॉरी लॉन्जिट्यूड आता है 82.5 डिग्री ईस्ट पे, हम इसका टाइम मानते हैं। तो जैसे कि समझ लो यहाँ पे मॉर्निंग हो गया, यहाँ पे 7 बज रहे, मॉर्निंग हो गया, यहाँ पे 7 बज रहे, तो उस हिसाब से यहाँ पे तो सन पहुंचा नहीं था, यहाँ पे तो सन नहीं पहुंचा, यहाँ पे अंधेरा है, तो उस हिसाब से तो यहाँ पे समझ लो 5 बजने चाहिए, क्योंकि अंधेरा ही है ना अभी तक, तो यहाँ पे तो उजाला हो गया, 7 बज गया समझ लो, यहाँ पे तो अंधेरा ही है तो 5 बजने चाहिए। लेकिन एक ही कंट्री में दो दो टाइम जोन हो सकते हैं क्या? नहीं। तो आप बोलोगे कि सर मैं तो वेस्ट बंगाल से 7 बजे निकला था, मुंबई पहुंचा तो 5 ही बज रहे थे वहां पे, ऐसा होता है क्या एक ही कंट्री के अंदर? दूसरे कंट्रीज में होता है, बताऊंगा आगे जाके नेक्स्ट लेक्चर में, लेकिन एक ही कंट्री में नहीं होता है। तो ये कंफ्यूजन ना हो, अलग अलग जगह पे एटमॉस्फेयर, अलग अलग जगह पे एनवायरमेंट अलग, टाइम जोन का डिफरेंस ना हो, इसीलिए हमने एक कॉमन मान लिया कि यहाँ पे जो टाइम हो रहा होगा, समझ लो यहाँ पे बज रहे होंगे सात बज के पंद्रह मिनट, तो मैं यहाँ पे दिन के उजाले के हिसाब से 7 बजने चाहिए, लेकिन यहाँ पे भी मैं मानूंगा कि यहाँ पे भी बज रहे हैं सात बज के पंद्रह मिनट, बल्कि उजाला बहुत अच्छा खासा हो गया है, सन एकदम अच्छे से उग गया, तो भी मैं इसको मानूंगा कि यहाँ पे भी सात बज के पंद्रह मिनट हो रहे हैं और यहाँ पे अभी भी अंधेरा है, होना चाहिए था कि 5 बजने चाहिए थे, 5 बजे 4 बजे जितना अंधेरा रहता है वहां पे उतना ही अंधेरा है, लेकिन फिर भी मैं मानूंगा कि यहाँ पे सात बज के पंद्रह मिनट हो रहे हैं, इसीलिए क्योंकि यहाँ पे कंफ्यूजन ना क्रिएट हो, इसीलिए हम ये मिर्जापुर का टाइम जो है वो कंसीडर करते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको बहुत ही बेहतरीन तरीके से हमने आज कंसेप्चुअल नॉलेज के थ्रू एक्सप्लेन किया है कि ये जो international date line का जो बेसिक चीज़ें होता है, Greenwich mean time, international state line और इंडिया में क्या होता है, ये आप, आपको मैंने बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। तो इसी के साथ आज का वीडियो समाप्त करूंगा, लेकिन टेंशन नहीं लेना है, हमारा लेक्चर नंबर 2 जल्द से जल्द आपके लिए आ जाएगा। जैसे कि आप जानते हैं कि हम कंटिन्यू वीडियो बना लेते हैं, तो लेक्चर नंबर 2 आपके लिए आएगा जिसमें हम एक्सप्लेन करेंगे कि आप एक कंट्री में हो, यहाँ पे कुछ और टाइम हो रहा है, दूसरी कंट्री में पहुंचे तो कुछ और टाइम हो गया, तो ये कैसे पॉसिबल हुआ। ये भी मजेदार चीज़ है और कंफ्यूजिंग वाला चीज़ है, लेकिन आप अच्छे से समझ जाओगे जैसा आज आपने समझ गए होंगे, तो आपको सब मिल जाएगा हमारे लेक्चर नंबर 2 में। तो बस थोड़ा सा इंतजार कर लेना, बहुत ही मजेदार चैप्टर है, ठीक है। बने रहना हमारे साथ। वीडियो इसी के साथ समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताना, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। वीडियो अगर पसंद आया है, अच्छा लगा दोस्तों, तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना एंड शेयर कर देना। अपने दोस्तों को शेयर करके बताओ, बहुत सारे लोग कंफ्यूज थे इस चैप्टर में, तो please share to the maximum people, all the students can share to the friends, relatives को शेयर करो, 9th स्टैंडर्ड के स्टूडेंट्स को बताओ कि यार देखो आज नया चीज पढ़ा है हमने, तो प्लीज शेयर कर देना। एंड साथ ही में फर्स्ट टाइम हम हमारे चैनल पे आए हो, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, ठीक है दोस्तों। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.